राम राम सभी भाइयों को। तो भाइयों, आज हम आपको बताएंगे अयोनिज जन्म मृत्यु और योनि जन्म मृत्यु के बारे में। यहाँ दोस्तों स्टार्ट करते हैं, हम आपको बताते हैं कि क्या है ये देह जन्म मृत्यु यात्रा। गुर्जर लोक संस्कृति में अयोनिज जन्म मृत्यु एवं मातृ योनि गर्भ जन्म मृत्यु सत्य प्रिय सत्य अजर अमर जीवात्मा परमात्मा स्वरूप कमल पुष्प में श्री देवनारायण अवतार को सत्य स्वरूप स्वीकार किया गया है। श्री देवनारायण के पुत्र पुत्री का भी बिल्व दल से प्राकट्य है। आज का बौद्धिक तर्क वाद और विज्ञान इसे नहीं मानता, परंतु यह है सनातन शाश्वत सत्य है। दिव्यांश जीव माता की योनि गर्भ से देह धारण करके ही जन्मना जीव कहलाता है। श्री देवनारायण का अवतार सूर्य सप्तमी अथवा देव सप्तमी को कहा गया है। जैविक विकास प्रतिक्रिया में हम जिसे स्थूल शरीर कहते हैं, उसके अंतरंग छह शरीर और कहे गए हैं। इसी से अयोनिज श्री देवनारायण अवतार प्रतीक दर्शन का महत्व है। इंद्रधनुष के सात रंग और पृथ्वी के विभिन्न भागों पर पड़ने वाली सूर्य की प्रथम सात किरणें योनिज जीव जन्म मृत्यु का आधार है। सृष्टि में जिसका जो कुछ भी अस्तित्व है, उसमें सातों शरीर सदा मौजूद है, सक्रिय अथवा निष्क्रिय, परंतु उनका अस्तित्व है। पदार्थ, वनस्पति, पेड़ पौधे, पशु पक्षी, मनुष्य सभी में सातों शरीर मौजूद है। इन सब में किसी का एक, किसी के दो और किसी के तीन शरीर सक्रिय पाए जाते हैं। पेड़ पौधों में केवल स्थूल शरीर प्रक्रिया रहता है। पशुओं में प्रथम स्थूल शरीर और द्वितीय भाव शरीर प्रक्रिया पाई जाती है। इथरिक भाव शरीर के सक्रिय हो जाने से ही क्रोध, भय, प्रेम, आक्रमण रूप गति पाई जाती है। आदमी में एस्ट्रल बॉडी जाग जाती है, इसलिए वह स्थूल शरीर, चित्र और मन से भी गति अर्थात यात्रा करता है। भविष्य और अतीत दोनों तरफ उसकी यात्रा है। मनुष्य में सूक्ष्म गति उसके मन की गति है। वह मन से भविष्य की भी कल्पना करता है। मनुष्य के बाद क्या होगा उसकी भी चिंता करता है। जन्म से पहले कहाँ क्या था उसकी भी चिंता करता है। कुंडलिनी और तंत्र पुस्तक में आचार्य रजनीश ने उल्लेख किया है, हमारे यहाँ अशरीरी उच्च योनियों का उल्लेख है। चौथा शरीर मनुष्य में सक्रिय होता है, परंतु वह बहुत कम लोगों में सक्रिय पाया जाता है। मनुष्य यदि मनुष्य शरीर में मृत्यु को प्राप्त होने पर उच्च योनि में प्रवेश करे तो उसे देव योनि अथवा कुछ भी कह सकते हैं। चौथे शरीर में सक्रियता की बहुत संभावना है। चौथे शरीर में सक्रियता और चेतनता दोनों ही संभावनाएं हैं। चौथे शरीर की सक्रियता में सिर्फ प्रेत और पितृ योनि है। सक्रियता और चेतनता दोनों होने पर देव योनि कहेंगे। पांचवीं शरीर की सक्रियता पर वह देव योनि से भी पार चला जाता है, क्योंकि पांचवा शरीर आत्म शरीर है। पांचवें शरीर में सक्रियता और सजगता दोनों साथ साथ घटित होती हैं, इसलिए आत्मा का ही दूसरा नाम चेतना है। मनुष्य के चौथे शरीर तक ही स्त्री पुरुष का भेद है। यथार्थ में चौथे शरीर तक ही निद्रा और जागरण, द्वैत और द्वंद्व। पांचवें शरीर से अद्वैत और अद्वैत की एकता यात्रा शुरू होती है। इससे पूर्व अनेकता थी। श्री देवनारायण चार धाम सप्तपुरी यात्रा इसका एक प्रतीक है। द्वैतता दिव्यत्व प्राप्ति की संभावना को व्यक्त करता है। देवयोनि जागृत और दुख रहित है। स्मरण रहे, देव योनि और प्रेत योनि में वापस लौटना पड़ता है, इसलिए पुराणों में उल्लेख है, देवता पृथ्वी पर जन्म लेने को तरसते हैं। मनुष्य योनि में सब यात्राएं संभव है। मनुष्य योनि से पांचवें शरीर को उपलब्ध व्यक्ति को कहीं नहीं जाना पड़ता है, फिर वह अयोनिज में प्रवेश करता है, वह योनि मुक्त होता है। योनि का अर्थ किसी माँ की योनि से गर्भवास से है। पांचवें शरीर को प्राप्त व्यक्ति कोई गर्भ प्रवेश नहीं करता है। जो अपने को उपलब्ध हो गया उसकी यात्रा एक तरह से समाप्त हो गई। इसी को मुक्ति अथवा मोक्ष कहा जाता है। यह सिर्फ स्वयं हो जाना है, सर्वे का हो जाना नहीं है। सर्वों को जानने की जिज्ञासा बीज स्वरूप हम में से प्रत्येक में है, इसलिए वह यहाँ कभी भी जाग सकती है। छठवें शरीर में हूँ अस्मिता टूटती अथवा छूटती है। यह कॉस्मिक शरीर है। पांचवें शरीर के बाद योनि से जन्म न होकर स्वयं से ही जन्म होता है। यह दिव्य जन्म है। गर्भ से जो जन्म मिलता है वह दूसरे से मिलता है और दूसरा जन्म अपने से ही मिलता है और यही अपने जन्म की अंतर्यात्रा है। यह अंतर्योनि और अंतर्गर्भ है का बाहरी योनि और बाहरी गर्भ से कोई संबंध नहीं है। अब व्यक्ति स्वयं ही माता पिता और पुत्र है। अब यह उसकी अकेले की यात्रा है। यही अयोनिज आत्मगर्भ होना है। पांचवें से छठवें शरीर में स्वयं का जन्म और छठवें से सातवें स्वयं की मृत्यु है। पांचवें शरीर तक जन्म और मृत्यु दूसरे से है, अर्थात यहाँ तक जन्म और मृत्यु दोनों पराई हैं। असल में जन्म देने वाली योनि में मृत्यु अंतर्निहित है। माँ बाप से मिला शरीर एक यात्रा है जिसका आयु पूरी होने पर ध्वंस निश्चित है। पांचवें से छठे शरीर में अयोनिज जन्म और अयोनिज मृत्यु भी प्रतिछातुर है। यहाँ यह आत्म जन्म ले जाएगा, उससे आगे मृत्यु वहाँ ले जाएगी जहाँ जन्म ब्रह्मांड में ले जाएगा और मृत्यु निर्वाह में ले जाएगी। यह जीवन अंतहीन हो सकता है। छठवें शरीर की चेतनाएं ही अवतार और ईश्वर जानी जाती हैं। कमल पुष्प में श्री देवनारायण अवतार इसे ही कहा गया है, जिसका प्रतीक गुर्जर देव मंदिर द्वारहाट अल्मोड़ा उत्तराखंड और चार धाम सप्तपुरी यात्रा वंश उद्धार कर लोक आराध्य श्री देवनारायण प्रतीक दर्शन का प्रतिपाद विश्व श्री देवनारायण फड़ लोक वार्ता में व्यक्त हुआ है।